जिस तरह टमाटर एक सब्जी नहीं फल है और the Great Wall of China space से नहीं दिखता, वैसे ही नील गाय गाय नहीं होती। अब आप कहेंगे कि फिर नाम में गाय क्यों है? तो दोस्तों, नाम में क्या रखा है, मगर इस जानवर के इस नाम के पीछे काफी इंटरेस्टिंग स्टोरी है, जिसे जानकर आप चौंक ही जाएँगे। अंग्रेजी में द ब्लू बक और ब्लू antelope के नाम से जाने जाने वाला यह जानवर jungle के राजा शेर और कई शिकारियों का पसंदीदा भोजन है। काफी अनोखे ये नील गाय इस धरती पर बहुत ही कम बचे हुए हैं और इसलिए इंडेंजर्ड कैटेगरी में आते हैं। दिखने में भले ये काफी शांत लगते हैं, लेकिन एक बार इनकी सट की तो फिर ये अपने आप की भी नहीं सुनते। और ये रीजन है कि भारत में आज भी नील गाय कहीं दिखता है तो बेस्ट शूटर्स बुलाए जाते हैं। नील गाय को काबू करने में इस दौरान कोई शिकारी इनके सामने आ जाए तो फिर समझिए कि उसकी यमराज से मीटिंग पक्की है। तो आइए इस वीडियो में आगे आपको बताते हैं नील गाय से जुड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट ये नेक काम कर लीजिए। घोड़े की तरह दिखने वाला नीलगाय एक बड़ा ताकतवर जानवर है। इसके शरीर की बनावट भले ही घोड़े के समान ही हो, लेकिन शरीर घोड़े की तरह तराशा हुआ नहीं होता, यानी घोड़े की तरह यह खूबसूरत नहीं दिखता। नीलगाय का बायोलॉजिकल नेम बोस्लाफिस ट्रागोकैमलस होता है। घोड़े को जहाँ भागते हुए देखना बहुत सुंदर लगता है, वहीं नीलगाय को भागते समय अटपटा लगता है और रफ्तार भी कम होती है। इसकी वजह यह है कि इसके शरीर का पिछला हिस्सा अगले हिस्से से कम ऊँचा होता है। थोड़ा वजनदार शरीर होने की वजह से नीलगाय बाघ और तेंदुए का आसानी से शिकार बन जाता है। हालाँकि बड़ा नर नीलगाय बाघ के कभी-कभी छक्के छुड़ा देता है। ऊँट की तरह नीलगाय भी बिना पानी पिए बहुत दिनों तक रह सकता है। नीलगाय के आगे के पैर पिछले पैरों की तुलना में ज्यादा लंबे और मजबूत होते हैं, जो इनको सबसे यूनिक लुक देता है। नर और मादा नीलगाय की पहचान करना थोड़ा टफ होता है। हालाँकि नर नीलगाय की गर्दन पर सफेद बालों का एक लंबा सा घना सा गुच्छा रहता है और उसके पैर पर घुटने के नीचे एक सफेद पट्टी होती है। नीलगाय की सूंघने और देखने की शक्ति तो काफी अच्छी है, लेकिन उसे सुनाई कम देता है। नीलगाय ज्यादातर मैदान और पठारी इलाकों में पाए जाते हैं, यानी घने जंगलों में नहीं जाते। हर नीलगाय के पास कम से कम दो मादा नीलगाय होती हैं। दोस्तों, बारिश में नीलगाय गहरे घने जंगल झाड़ियों में छुपकर रहते हैं, क्योंकि इन दिनों मादा नीलगाय के पेट में बच्चे होते हैं और बच्चों के जन्म तक ये झाड़ियों में ही रहना पसंद करते हैं। जब बारिश खत्म होती है और सर्दियाँ शुरू होती हैं, तब ये अपने बच्चों को जन्म देती हैं। अक्टूबर नवंबर महीने में नीलगाय के साथ इनके छोटे बच्चे दिखाई देते हैं। नीलगाय होते तो गाय की तरह हैं, लेकिन इनके जो दूध के स्तन या थन होते हैं वो दो होते हैं।
आपको ये जानकर हैरानी होगी कि nilgai जिस भी जगह पर अपने मल का त्याग करते हैं, उन जगहों पर ये अपना डेरा बना लेते हैं। गाँव के किसान का यह अंदाजा होता है कि जिस किसान के खेत में अपना मल त्याग करते हैं, उस खेत में इनका हमला ज्यादा होता है। ऐसे में अगर किसी किसान भाई के खेत में ये अपना मल त्यागते हैं तो किसान को इनके मल को पानी में घोलकर झाड़ू या नीम की टहनियों से फसल पर छिड़काव करते हैं और देखा गया है कि कुछ हद तक इससे nilgai उस खेत में नहीं जाते। इससे एक और बात याद आ गई कि nilgai यूँ तो बिना किसी बात से किसी से नहीं भिड़ती, मगर इन्हें खेत में लगे फसलों से बड़ी दुश्मनी होती है, क्योंकि उनके एरिया में फसलों को ये बर्बाद कर देते हैं, जिसकी वजह से देश के किसान इन जानवरों से नफरत करते हैं। साल 2016 में तो बीजेपी के दो मंत्री आपस में भिड़ गए। एक मंत्री इस बात पर अड़ा था कि nilgai को जान से खत्म कर देना चाहिए, वो फसल को नहीं होने दे रहे हैं, बल्कि दूसरा मंत्री इससे के बिल्कुल उलट। इस बात से आप समझ सकते हैं कि nilgai का कितना खौफ है। फसल के लिए बहुत सत्यानाशी जानवर है। यह समझ लो कि अगर गाय माता है तो सारी फसलों को खा जाता है, खाते कम है, खोदते जाता है। इनसे फसल बचाने के लिए किसान कोनो जुगाड़ बचा के रखें ये हो नहीं सकता। कुत्ते खेत में लेकर सोते हैं, मचान बनाकर उस पर सोते हैं। घर का एक आदमी चौबीसों घंटे खेते में बना रहता है। उसमें कटीला तार बांधा जाता है, चमकीली पन्नी लगाई जाती है, गुलेल लेकर निशाना लगाया जाता है। इतना सब करने के बाद भी फसल चट जाती है। एक झुंड जाता है, दूसरा आता है। रोड पर आए तो समझ लो कि एक आध कांड निश्चित है। अगर इनके आगे मोटरसाइकिल आ गई तो इतना जोर से उछाल मारते हैं कि कांड निश्चित ही है और गाड़ी वाला सीधे नाली में जाकर गिरे। इतना सब बवाल करने के बाद भी वो आखिर हैं तो जानवर ही। उनसे फसल बचाने का कोई और तरीका निकालना चाहिए। क्यों सहमत हैं आप मेरी बात से? तो नीचे कमेंट में यस लिखें। आइए अब बताते हैं आपको कि अगर nilgai गाय प्रजाति की नहीं है तो ये गाय क्यों कहलाती है। देखिए दोस्तों, हर सींग पूंछ वाला जानवर गाय नहीं होता। घोड़े के बराबर इनका जिस्म होता है, लेकिन भागते अपने मन से। घोड़े जैसा सिस्टम इनके अंदर नहीं होता, लेकिन ताकत बहुत होती है। शक्ल थोड़ी हिरण जैसी लगती है और ये एक अंगल से गाय जैसे भी लगते हैं। असल में nilgai किस प्रजाति का है, इसको लेकर अलग-अलग राय देखने को मिलते हैं। हालाँकि साल उन्नीस सौ बानवे में हुई फाइलोजेनेटिक स्टडी के मुताबिक डीएनए की जाँच से पता चला कि बोस्लाफीनी यानी कि बकरी भेड़ वाली प्रजाति गौवंश और ट्रेजालाफीनी यानी कि हिरण की प्रजाति के जानवर से मिलकर nilgai बनी है। हालाँकि nilgai को antelope प्रजाति में जगह मिली है, जिनके दो सींग भी होते हैं, और इन्हें गाय इसलिए कहा जाता है क्योंकि एक टाइम था जब nilgai को किसान मिलकर मार डालते थे। गाँव में nilgai का शिकार होने लगा। ऐसे में nilgai विलुप्त होने के कगार पर आ गए। इसके बाद एक मुहिम चलाई गई और फिर इन्हें nilgai कहा गया, क्योंकि बहुत सी जगहों पर गाय को मां का दर्जा दिया जाता है। ऐसे में अपनी मां को कोई नहीं मारना चाहेगा। हालाँकि ईसा से हजार साल पहले लिखे गए ऐतरेय ब्राह्मण में भी नीलगाय का जिक्र मिलता है। उस वक्त इसकी पूजा भी की जाती थी। नौपाषाण काल में सिंधु घाटी सभ्यता के दौरान भी नीलगाय का जिक्र है। मुगल काल के दौरान इनके शिकार का भी जिक्र मिलता है। मुगल बादशाह जहांगीर की आत्मकथा में जिक्र मिलता है कि वो इसके शिकार पर काफी गुस्सा हो गए थे। भारत के अलावा ये नेपाल, पाकिस्तान, बांग्लादेश में भी पाया जाता है। इनकी ऊंचाई चार से पांच फुट और लंबाई छह फुट तक होती है। इनका वजन 120 से 240 किलोग्राम तक होता है। नील गाय का गर्भावस्था काल आठ महीने का होता है। ये एक बार में दो या तीन बच्चे को जन्म देती है। नील गाय की औसत उम्र इक्कीस साल होती है। नील गाय में प्रजनन की क्रिया ज्यादातर गर्मियों के मौसम में होता है। कनेक्शन बैठने के बाद नर और मादा अलग अलग झुंड बनाकर रहने लगते हैं और एक नर नील गाय कम से कम दो मादा नील गाय पर अपना हक जताता है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया, ये इनका अपना नियम होता है। बारिश खत्म होने के बाद ये अपने बच्चों को पैदा करती हैं। इसका मेन वजह ये होती है कि ऐसे मौसम में झाड़ियों और घास फूस काफी अधिक और घने और हरे भरे हो जाते हैं, जिससे इनके छोटे बच्चे इनमें आसानी से छुप सकें। मादा नीलगाय किसी भी नीलगाय के बच्चे को अपना ही बच्चा मानती है और कोई भी बच्चा किसी भी के पास जाकर भूख लगने पर दूध पी लेते हैं। इनमें किसी भी तरह से कोई मतभेद नहीं होता। नीलगाय से पैदा हुए बच्चों को झुंड में सभी मादा नीलगाय मिलजुल कर पालती हैं। तो चलिए वीडियो में फिलहाल इतना ही और उम्मीद है कि वीडियो की दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।
दोस्तों, आपको स्क्रीन पर दो और वीडियोस दिखाई दे रही हैं, जिसे देखने के लिए स्क्रीन पर क्लिक करें।